बोर्ड परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे प्यारे छात्र छात्राओं, सभी को बोर्ड परीक्षा 2024 की अग्रिम बहुत बहुत शुभकामनाएँ। बच्चों, हमारी ये वर्षों की मेहनत का फल है और ये परीक्षा परिणाम हमारे जीवन की दिशा और दशा तय करते हैं। तो इन परीक्षा परिणामों को और बेहतर बनाने के लिए SPS संस्कारशाला ने अपने पूरे अनुभव को, जो वर्षों से शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रही है, पूरे अनुभव को झोंका है आपके परीक्षा परिणाम को और बेहतर बनाने के लिए। तो थर्टी डेज STUDY PLAN एक हमने तैयार किया है और मैं चाहूँगा ये हमारे किसी भी मित्र, भाई, बहन, बच्चों और जितने भी भद्र पुरुष हैं उन्हें जहाँ जहाँ भी मिले तो ये ज़्यादा से ज़्यादा प्लान शेयर किया जाए। देखिए, हमारा जो ये है थर्टी डेज STUDY PLAN है हमारा सात फरवरी से पेपर शुरू होकर और हमारा सात मार्च तक पेपर चल रहा है। तो ये पूरा का पूरा ये कार्यकाल सात फरवरी से लेके सात मार्च तक का थर्टी डेज का प्लान है। तो इसमें हमने इसे इस तरीके से किया गया है कि हमने किस समय पे कैसे पढ़ें। तो हमने देखिए सात मार्च, ये सात फरवरी से लेके और बीस फरवरी तक का समय, ये फोर्टीन डेज, चौदह दिन का समय हमने ऐसा रखा है कि इसको हमें प्रत्येक सब्जेक्ट को पढ़ना है। प्रत्येक सब्जेक्ट हमें पढ़ना है, वो समय सारणी में आगे अंक तालिका में समझाया गया है, मैं आगे उसको बताता हूँ। उसके बाद में हमने बीस तारीख से हमने फिर बीस तारीख से बीस, इक्कीस और बाईस, इन तारीख में, इन डेट्स में हमें जो पढ़ना है तो हमें हिंदी को फुल टाइम पढ़ना है। उसके बाद में हमें बाईस तारीख से उनतीस तारीख तक के बीच में हमारी छः दिन की छुट्टी है, उसके बीच में हमने मैथ को फुल टाइम पढ़ना है और ये STUDY PLAN में दर्शा दिया गया है। ये बात आप भी बेहतर जानते होंगे कि हमें किस समय पर क्या पढ़ना है, लेकिन मेन चीज़ है जो आगे हमने इस चीज़ को प्लान किया है। उसके बाद में हमारा ट्वेंटी नाइन को, ट्वेंटी नाइन को ये पेपर होने के बाद में हमारी ट्वेंटी एट की छुट्टी है और हमें फिर उसके बाद में हमें जो पेपर करना है वो करना है, है दो दो मार्च को, दो मार्च को। तो दो मार्च को हमारा फिजिक्स का पेपर है और ये काफ़ी टफ सब्जेक्ट है और इसमें समय कम है, छुट्टी कम है। तो इसके लिए हमने जो चौदह दिन में प्लान किया है, अपना फोर्टीन डेज में जो प्लान किया है उसमें वो समय दिया गया है। उसके बाद में हमारी छुट्टी है, दो के बाद में इक्कीस दिन की छुट्टी बैठती, ये हमारा फिर सात को है। तो लेकिन इसमें हमारे पास में नहीं, सॉरी, हमारा चार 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 मार्च को पेपर है फिजिक्स का। और उसके बाद में हमारा फिर केमिस्ट्री का पेपर है। केमिस्ट्री के पेपर में हमारा, चूँकि हमारा चार मार्च में होने के बाद में सात, पाँच छः की छुट्टी है, तो इस बीच में हमने इसको किया है। तो आइए समय सारणी के माध्यम से हम समझते हैं। समय सारणी के माध्यम से समझ लेते हैं। एक बहुत आसान सा हमने देखिए, कहते हैं कि पढ़ने के लिए हमें चार बजे उठ जाना चाहिए। बच्चों से भी क्लास में पूछते हैं या कहीं भी आप कितने बजे उठते हो सुबह को, बोले चार बजे। तो अब उसकी सही परीक्षा होनी है कि हम चार बजे उठते हैं। तो हमने जो इसे प्लान किया है, तो हमने किया है भैया सुबह चार बजे उठना है और चार बजे से पाँच बजे तक अपना घूमना फिरना थोड़ा बहुत हो सकता है जहां आप देखते हैं, और पाँच बजे हमें पढ़ने आ जाना है। पाँच बजे से हम और रात्रि दस बजे तक स्टडी करेंगे। ये सत्रह घंटे बैठते हैं, लेकिन इन सत्रह घंटे में हमने चार घंटों को माइनस किया है। चार घंटे हमने रेस्ट के रूप में दिए हैं, ब्रेक के रूप में दिए हैं। जैसे कि वो ब्रेक में आपको बाद में हमारी सारणी में है, इंक्लूड में बता दूंगा। तो आपके लिए बता दें, बाईस दो दो हज़ार चौबीस में हिंदी का पेपर है हमारा। तो हम इसको बाईस दो दो बीस दो चौबीस से हम इसको पढ़ रहे हैं। प्रतिदिन हम ये दो दिन हमारे पास और तेरह घंटे पढ़ रहे हैं। तो इस तरीके से एक दिन में तेरह घंटे पढ़ रहे हैं, तो ये हमारा छब्बीस घंटे बैठता है। इसी के बाद में हमारे पास में सात घंटे उस दिन बैठेंगे जिस दिन हम पेपर देने जा रहे हैं। तो ये इस तरीके से हम इसको फुल फुल टाइम तैंतीस घंटे पढ़ पा रहे हैं, ठीक है। तो बच्चों इससे ज़्यादा अब हमारे पास में समय नहीं है क्योंकि सभी सब्जेक्ट को हमें बांटना है। उसके बाद में हम गणित में आ जाते हैं। इसमें हम प्रातः प्रतिदिन प्रतिदिन हम पाँच बजे सुबह से सात बजे तक गणित पढ़ रहे हैं। वो हमने इसलिए रखा है क्योंकि अगर आप हिंदी, इंग्लिश या ऐसे सब्जेक्ट को लेते तो आप बैठ के पढ़ने की कोशिश करते हुए प्रैक्टिस का सब्जेक्ट है तो आप बिल्कुल एक्टिव होकर, और मैं तो ये चाहूँगा कि आप इस समय पर, अब ऐसी कोई सर्दी भी नहीं बची है कि आप सही समय पर उठकर और बिल्कुल एक मेज और एक कुर्सी, लकड़ी वाली कुर्सी पर बैठकर पढ़ाई करें, तो एक्टिव मोड में पढ़ें। तो हम जो ये हमारा 14 डेज इस बीच में बैठ रहे हैं खाली समय, तो उसमें दो घंटे प्रतिदिन पढ़ेंगे, तो इस तरीके से हम 28 घंटे प्रतिदिन दो घंटे पढ़ के पढ़ लेंगे।
उसके बाद में हमारी छः दिन की छुट्टी आ जाती है। तो अगर हम तेरह घंटे इस रूप से इसे पढ़ते हैं तो हम अठहत्तर घंटे ये और उस दिन सात, एक सौ तेरह घंटे। और मैं मानता हूँ, मैंने भी मैथ के बच्चों से डिस्कशन किया है, उसके बाद में एक अनुभव के साथ किया है कि ये घंटे अगर हम पूरे मनोयोग मन से पढ़ते हैं तो ये हमारे लिए काफ़ी हैं रिवीजन के लिए। उसी के बाद में फिर हमारा आ जाता है, अगला सब्जेक्ट आ जाता है हमारा जीव विज्ञान। जीव विज्ञान में हमारे यही समय है, यही छुट्टी है, सेम टू सेम है। या तो जीव मैथ वाले जीव विज्ञान का पेपर नहीं देंगे, जो जीव विज्ञान का देंगे वो मैथ का नहीं देंगे, तो यही टाइमिंग है। तो जीव विज्ञान वाले अपनी समय की समय को अपने अनुसार बदल सकते हैं और उसका यूज कर सकते हैं अगर उन्हें लगता है ज़्यादा समय है। उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, हमारा अंग्रेजी का पेपर आ जाता है। तो अंग्रेजी को हमने सुबह ये शाम में छः बजे से सात बजे तक सुबह चौदह घंटे पढ़ना है। एक दिन की हमारी इस बीच में छुट्टी है, तो हम तेरह घंटे पढ़ेंगे तो तेरह ये घंटे हो जाएगा। और इसमें शाम का एक समय खोला गया था, लेकिन इसमें नहीं खोला गया है। रात्रि को हम, रात्रि को मैं खोले देता हूँ इसमें, ये हमारे टाइपिस्ट से कुछ मिस्टेक हो गई है। रात्रि को नौ बजे से दस बजे तक जिस समय पर आपके सोने की स्थिति होगी <laughs> उस समय पर हम आ जाएंगे आपको जगाने के लिए। रात्रि में आप नौ बजे से दस बजे तक अंग्रेजी के वो सारे क्वेश्चंस जो बोर्ड परीक्षाओं में पहले आए हैं उन्हें लेकर हम आएंगे और आप लाइव क्लास उसको लाइव सेशन को ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हमारा आ जाता है भौतिक ये भौत भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान हमारा चार तारीख में है और भौतिक विज्ञान में हमारी छुट्टी एक दिन की छुट्टी है बस। तो इसको हमने एक दिन की छुट्टी है, और क्योंकि विषय भी काफ़ी अपने आ, आप में विषय है, एक अच्छा विषय है, पढ़ने वालों के लिए कोई कठिन नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छा विषय है, रुचिकर विषय है। तो इसमें हम चौदह दिन तक, यानी कि हम सात तारीख से लेके बीस तारीख तक चौदह दिन तक जो हम पढ़ेंगे, तो प्रातः नौ बजे से लेके बारह बजे तक तीन घंटे इसे दिन में पढ़ेंगे। उसके बाद में शाम को सात बजे से रात्रि नौ बजे तक है, ये टाइपिस्ट से मिस्टेक हुई है, नौ बजे तक हम जो है ये पढ़ेंगे, हैं, तो ये तीन घंटे हो जाएगा, ये हमारा फिर बयालीस घंटे हो जाएगा और एक दिन की छुट्टी इस तरीके से तेरह दिन, ये तो कुल मिलाकर 104 घंटे हमारे फिजिक्स के लिए मिल रहे हैं। सबके लिए हमने पूरा प्रयास किया है एक स्टैंडर्ड टाइम मैनेजमेंट करने के लिए, वो आपके हिसाब से कैसा होगा। उसके बाद में हमारा आ जाता है अगला सब्जेक्ट आ जाता है हमारा रसायन विज्ञान, हमारा अंतिम साइंस स्ट्रीम का पेपर, और इसी में भी हमने प्रातः सात बजे से आठ बजे तक हमने इसको रखा है प्रतिदिन एक घंटा। फिर हम दोपहर में रेस्ट ले रहे बारह बजे से दो बजे तक, हम तरोताज़ा हो जाएं, जो हमने सुबह फिजिक्स पढ़ा है उसकी थोड़ी हमें थकान उतर जाए, अन्य सब्जेक्ट पढ़ें, तो फिर हमने दो बजे से पाँच बजे तक फिर हमने केमिस्ट्री रखी है और केमिस्ट्री के बाद फिर हमने रेस्ट रखा है। ये आप समय सारणी में समझाने के लिए इसलिए है क्योंकि तालिका से हो सकता है कि आपको तालिका में दुगना समय लग जाता है या ज़्यादा समय लग जाता है समझने के लिए, तो इस विषय से मैं मेरा ये है आपको बताने का। उसके बाद में हमने रखा है नोट सात दो चौबीस से बाईस दो चौबीस तक प्रत्येक विषय, ये बाईस नहीं है ये बीस आएगा यहाँ पर, बीस दो चौबीस तक प्रत्येक विषय पढ़ना है जो हमारी समय सारणी है उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद में भौतिक विज्ञान में छुट्टी कम है, उसके लिए हमने एक व्यवस्था की है कि प्रतिदिन समय को हमने बढ़ाया है, छः घंटे किया है दो शिफ्ट में। दो शिफ्ट में सुबह सुबह में हमने किया है वो सुबह में किया है और फिर दोपहर में ये शाम में किया है। अतिरिक्त समय पेपर देकर आने के बाद का रात्रि का समय सुविधा के अनुसार हम यूज कर सकते हैं। उसके बाद में हमने प्रातः चार बजे उठकर पाँच बजे कार्य लग, पर लगने पर हमने आपका जो समय दिया है वो खाली समय दिया है चार घंटे का। हम आठ बजे से नौ बजे तक प्रातः सुबह में खाली रहेंगे, बारह बजे से दोपहर दो बजे तक खाली रहेंगे और शाम पाँच बजे से छः बजे तक खाली रहेंगे। ये कोई बाउंड टाइम नहीं है, आप अपनी इच्छा के अनुसार इसमें भी ज़्यादा समय पढ़ सकते हैं, वो आपकी इच्छा, लेकिन इससे कम ना पढ़ें। अगर हमें नंबर बढ़ाने तो इससे कम ना पढ़ें, ठीक है। और इस प्लान के अनुसार बाकी हमारी और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि हम लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट हाई स्कूल इंटर के जो साइंस स्ट्रीम से आते हैं, सभी सब्जेक्ट में तो ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिक्स।